नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
सीएम हेमंत ने दीदी हेल्पलाइन कॉल सेंटर का किया शुभारंभ। झारखंड के मुख्यमंत्री Hemant Soren ने फूलो झानो आशीर्वाद योजना के तहत महिलाओं से सीधा संवाद के क्रम में उनकी सराहना की और उन्हें भरोसा दिलाया कि वे हर कदम पर उनके साथ हैं। इस दौरान सीएम ने दीदी हेल्पलाइन कॉल सेंटर का शुभारंभ किया, जिसके जरिए Jharkhand state livelihood promotion society से जुड़ी विभिन्न योजनाओं की जानकारी एक कॉल पर मिलेगी। बता दें, दीदी हेल्पलाइन कॉल सेंटर का उद्देश्य है कि जेएसएलपीएस की विभिन्न योजनाओं की जानकारी सुदूरवर्ती गांवों के लोगों तक पहुंचाना एवं समस्याओं के निराकरण के लिए कार्य करना है। हेल्पलाइन के लिए टोल फ्री नंबर एक आठ डबल जीरो चार एक नौ जीरो चार डबल जीरो एवं अठारह डबल जीरो इकतालीस संतानवे चार सौ पर कॉल के जरिए जेएसएलपीएस द्वारा संचालित विभिन्न योजनाओं की जानकारी ली जा सकती है। मौसम विभाग के अनुसार बंगाल की खाड़ी में बने निम्न दबाव के कारण पूरे झारखंड में दो तीन दिनों से लगातार हो रही बारिश से जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। मौसम वैज्ञानिक के अनुसार गुरुवार से मौसम साफ हो गई है। बता दें, राज्य के अधिकतर इलाकों में मौसम साफ रहेगा। एक दो जगहों पर वज्रपात के साथ हल्की बारिश होने का अनुमान है। कहीं कहीं हल्के बादल भी छाए रहेंगे। ग्रामीण क्षेत्रों में कृषि आधारित उद्योग को मिलेगा बढ़ावा। झारखंड के ग्रामीण क्षेत्रों में हेमंत सरकार कृषि आधारित उद्योगों को बढ़ावा देने में जुट गई है। इसके लिए जल्द ही रूरल इंडस्ट्रीज पॉलिसी तैयार की जाएगी ताकि कृषि को बढ़ावा दिया जा सके। साथ ही झारखंड में निवेशकों को प्राथमिकता देने के उद्देश्य से राज्य में नई नीति बनाने पर जोर दिया गया है। ये बातें गुरुवार को झारखंड चेंबर ऑफ कॉमर्स और झारखंड स्मॉल स्केल इंडस्ट्रीज के पदाधिकारियों के साथ बैठक में उद्योग विभाग की सचिव पूजा सिंघल ने कही। पारा शिक्षकों की रिपोर्ट 21 को सौंपेंगे शिक्षा सचिव। झारखंड के पारा शिक्षकों के वेतनमान और सेवा शर्त नियमावली 21 सितंबर को स्कूली शिक्षा और साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो को सौंपेंगे। बता दें, एकीकृत पारा शिक्षक संघर्ष मोर्चा के शिष्टमंडल के साथ गुरुवार को हुई वार्ता में उन्होंने इसका आश्वासन दिया है। शिक्षा मंत्री जगरनाथ महतो की उपस्थिति में आयोजित वार्ता में स्कूली शिक्षा व साक्षरता विभाग के सचिव राजेश शर्मा ने कहा कि विभाग ने प्रस्ताव तैयार कर उन्हें दे दिया है, वे इसका अध्ययन कर रहे हैं। इक्कीस सितंबर मंगलवार को वे उस प्रस्ताव को शिक्षा मंत्री को सौंप देंगे।
खनिज ढुलाई वाले वाहनों से टोल वसूली का आदेश जारी। झारखंड के खनन क्षेत्रों से खनिज की ढुलाई करने वाले सभी व्यावसायिक वाहनों को हर बार इधर और उधर आने जाने के लिए छः सौ रुपये देने होंगे। इस टोल की वसूली खनन चालान के अतिरिक्त की जाएगी। बता दें, गुरुवार को राज्य सरकार के पथ निर्माण विभाग ने इस संबंध में अधिसूचना जारी कर दी है। टोल वसूलने के लिए टोल प्लाजा या नाका बनाने की जरूरत नहीं होगी। इससे संबंधित पथ निर्माण विभाग के प्रस्ताव को कैबिनेट ने मंगलवार की बैठक में मंजूरी दे दी थी। निवेशकों की समस्याओं के निराकरण के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध। उद्योग सचिव। उद्योग विभाग की सचिव पूजा सिंघल ने कहा है कि राज्य में नए निवेश को बढ़ावा देने के साथ वैसे निवेशक जो पहले से झारखंड में निवेश किए हुए हैं, उनकी समस्याओं के निराकरण के लिए राज्य सरकार प्रतिबद्ध है। झारखंड में निवेशकों को प्राथमिकता देने के उद्देश्य से राज्य में नई औद्योगिक एवं प्रोत्साहन नीति बनाई गई है। उन्होंने कहा कि सरकार की कोशिश है कि सिंगल विंडो सिस्टम के तहत सभी निवेशकों के आवेदन को ससमय निष्पादित किया जाए। झारखंड में वायरल फीवर का कहर, रांची में 500 से ज़्यादा बच्चे भर्ती। झारखंड में भी वायरल फीवर का कहर देखा जा रहा है। बता दें, प्रभावित बच्चों से अस्पताल भरे पड़े हैं। राजधानी रांची की बात करें तो अलग अलग अस्पतालों में करीब 500 बच्चों का फिलहाल इलाज चल रहा है। रिम्स और सदर अस्पताल में बेड फुल होने से परिजन परेशान हो रहे हैं, लिहाजा अपने बच्चों को लेकर प्राइवेट अस्पताल की ओर रुख कर रहे हैं। हालाँकि चिकित्सकों को माने तो अक्टूबर तक वायरल फीवर के कहर में कमी आएगी। हालाँकि रांची में पिछले साल के मुकाबले इस साल इससे 10 गुना ज़्यादा बच्चे प्रभावित हैं। लगातार बीमार बच्चों की संख्या बढ़ रही है। कोरोना वायरस से मृत्यु पर प्रमाण पत्र में कोरोना का होगा उल्लेख। अब कोरोना वायरस से मृत्यु होने पर निबंधन प्रमाण पत्र में कारण के रूप में कोरोना संक्रमण का उल्लेख किया जा सकेगा। बता दें, डेथ सर्टिफिकेट देखकर कोई भी जान सकेगा कि संबंधित व्यक्ति की मौत कोरोना से हुई है। सर्वोच्च न्यायालय द्वारा इसे लेकर आदेश पारित किए जाने के बाद केंद्रीय गृह मंत्रालय के निदेशक डॉक्टर शंतनु कुमार अग्रहरी ने झारखंड के मुख्य निबंधन सह वित्त एवं योजना विभाग के सचिव राहुल शर्मा को पत्र भेजकर सभी सरकारी एवं गैर सरकारी अस्पतालों को इसकी सूचना देने तथा इसे लागू करने का अनुरोध किया है। हाथियों की मौत पर झारखंड हाई कोर्ट सख्त, पाँच साल की रिपोर्ट मांगी। झारखंड हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस एस एन प्रसाद की खंडपीठ में लातेहार जिला में हाथियों की मौत मामले में स्वतः संज्ञान से दर्ज जनहित याचिका पर गुरुवार को सुनवाई हुई। अदालत ने सरकार से पूछा कि राज्य में पिछले पाँच वर्षों में कितने हाथियों की मौत हुई, कितनों का पोस्टमार्टम हुआ, कितनों का विसरा जाँच के लिए भेजा गया और उनकी रिपोर्ट आई या नहीं। अदालत ने इसकी विस्तृत रिपोर्ट दो सप्ताह में अदालत में पेश करने का निर्देश दिया है।
झारखंड में छह नए केस मिले हैं, जो रांची से चार, पूर्वी सिंहभूम से दो शामिल हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या 102 है। भारत में चौंतीस हज़ार छः सौ चालीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या तीन लाख बत्तीस हज़ार चार सौ इक्यावन है। झारखंड में एक्टिव केस इस प्रकार हैं: रांची तिरसठ, पूर्वी सिंहभूम पाँच, हजारीबाग जीरो, बोकारो दो, धनबाद सात, रामगढ़ एक, पश्चिमी सिंहभूम एक, कोडरमा जीरो, पलामू जीरो, देवघर एक, गुमला जीरो, गिरिडीह जीरो, लातेहार एक, खूंटी पाँच, सरायकेला खरसावां तीन, सिमडेगा जीरो, गढ़वा जीरो, लातेहार दो, चतरा पाँच, गोड्डा जीरो, जामताड़ा पाँच, साहिबगंज एक, दुमका जीरो, पाकुड़ जीरो मरीज एक्टिव हैं। जेपीएससी अभ्यर्थियों के लिए बुरी खबर। जेपीएससी परीक्षा 2021 में उम्र सीमा निर्धारण के मामले में जल्द सुनवाई के लिए सुप्रीम कोर्ट में इंटरलोकटरी याचिका दाखिल की गई है। बता दें, गुरुवार को इस मामले में प्रार्थियों के अधिवक्ता ने सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री के समक्ष मामले को जल्द सुनवाई के लिए सूचीबद्ध करने का आग्रह किया, लेकिन सुप्रीम कोर्ट की रजिस्ट्री ने इसे जल्द सूचीबद्ध करने से इनकार कर दिया है। बता दें, प्रार्थी अमित कुमार की ओर से आईए दाखिल कर जल्द सुनवाई किए जाने का आग्रह किया गया। मेडिकल कॉलेज के छात्रों के एडमिशन में मिलेगी राहत, रिम्स का मास्टर प्लान होगा तैयार। झारखंड के मेडिकल कॉलेज में छात्रों के एडमिशन में आ रही अड़चनों को दूर करने का निर्देश मुख्यमंत्री Hemant Soren ने अधिकारियों को दिया। स्वास्थ्य विभाग की समीक्षा बैठक हुई, जिसमें तीन नए मेडिकल कॉलेज में एडमिशन, एंबुलेंस सेवा में सुधार और सरलीकरण, डॉक्टर्स और पारा मेडिकल स्टाफ की नियुक्ति, रिम्स और एमजीएम को बेहतर बनाने आदि समेत अनेक मुद्दा पर चर्चा की गई। इस मौके पर श्री सोरेन ने कहा कि रिम्स रांची के लिए मास्टर प्लान तैयार करे ताकि रिम्स को नया स्वरूप दिया जा सके। बाबा मंदिर का कपाट खुलने में है देरी। झारखंड सरकार ने मंगलवार को आपदा प्रबंधन की बैठक में बाबा मंदिर को खोलने का निर्णय ले लिया, लेकिन तीन दिन बाद भी अब तक बाबा मंदिर आम श्रद्धालुओं के लिए नहीं खोला जा सका। बता दें, चौदह सितंबर को पहले दावा किया गया कि सोलह सितंबर से मंदिर में आम श्रद्धालु प्रवेश कर पाएंगे। हालांकि पंद्रह सितंबर को ई पास की व्यवस्था शुरू नहीं हो पाई। इस दिन दावा किया गया कि एनआईसी की ओर से अब तक ई पास से संबंधित वेबसाइट को मंजूरी नहीं मिली है। इस कारण अब सत्रह सितंबर से बाबा मंदिर आम श्रद्धालु के लिए खुलेगा। पर बता दें कि सोलह सितंबर की देर शाम तक भी प्रशासनिक स्तर पर फिर से एनआईसी की मंजूरी नहीं मिलने की बात कही गई है। इससे सत्रह सितंबर को भी मंदिर का कपाट आम श्रद्धालु के लिए खोले जाने पर संशय है।
डॉक्टर्स में पेशेंस की जरूरत, राज्यपाल। देवघर एम्स के द्वितीय वार्षिक समारोह में झारखंड के राज्यपाल रमेश बैस ने शिरकत की। इस दौरान राज्यपाल श्री बैस ने कहा कि स्वास्थ्य व्यवस्था में अति पिछड़े इलाके के लिए देवघर एम्स उम्मीद की किरण बनकर आया है। स्वास्थ्य के क्षेत्र में एम्स पर लोगों का अटूट विश्वास है। बड़े बड़े नामी हॉस्पिटल हो सकते हैं, लेकिन विश्वसनीय के मामले में आज भी एम्स का जोड़ा नहीं है। बता दें, राज्यपाल ने मेडिकल स्टूडेंट से कहा कि डॉक्टरों में पेशेंस का होना बहुत ज़रूरी है। जिस डॉक्टर में पेशेंस नहीं है वह सफल नहीं हो सकता है। इसलिए एम्स से आप जब पढ़कर निकलेंगे तो उसकी विश्वसनीयता को बनाए रखें और स्वास्थ्य के क्षेत्र में हमेशा उत्कृष्ट करने की सोच रखें। संक्रमण के कारण सादगी से करम पूजा मनाने का निर्णय। झारखंड में 17 सितंबर को करम पूजा है। बता दें, कोरोना संक्रमण के कारण इस बार भी करम पूजा सादगी से मनाने का निर्णय लिया गया है। करम पूजा की पूर्व संध्या पर केंद्रीय सरना समिति ने त्यौहार को मनाने के लिए गाइडलाइन जारी किए हैं। साथ ही राज्य सरकार से अखरे में सुरक्षा की व्यवस्था के साथ साथ करम पूजा के दिन पूर्णतः शराबबंदी और करम पर्व को राजकीय अवकाश घोषित करने की मांग की है। झारखंड में घर बैठे मंगवाए मां छिन्नमस्तिका का प्रसाद। देश के प्रमुख धार्मिक स्थलों जैसे तिरुमाला मंदिर, हनुमानगढ़ी, अयोध्या और बाबा बैद्यनाथ मंदिर के बाद अब रजरप्पा के मां छिन्नमस्तिका मंदिर का प्रसाद भी आप घर बैठे मंगा सकते हैं। बता दें, डाक विभाग द्वारा मां छिन्नमस्तिका प्रसादम योजना की शुरुआत कर दी गई है। इसके लिए उप डाकपाल गोला के पद नाम पर दो सौ इक्यावन रुपया या पाँच सौ एक रुपया का मनी ऑर्डर भेजकर प्रसाद मंगा सकते हैं। तेरह साल में एसटीएफ के तिरसठ जवानों की ब्रेन मलेरिया व सांप काटने से मौत। नक्सलियों के खिलाफ अभियान में वर्ष 2008 से जंगलों में झारखंड जगुआर के असाल्ट ग्रुप में तैनात तिरसठ जवानों की जान सांप, बीमारी व जंगली जानवरों ने ले ली है। बता दें, गुरुवार को भी झारखंड जगुआर का एक जवान उपेंद्र कुमार ब्रेन मलेरिया की चपेट में भेंट चढ़ गया। वह पश्चिमी सिंहभूम के मलेरिया प्रभावित आरापीढ़ी में तैनात था और बीमार होने के बाद 10 दिन पहले ब्रेन मलेरिया के पुष्टि के बाद अग्रवाल नर्सिंग होम में भर्ती हुआ था। सहायक लोक अभियोजक नियुक्ति के लिए 4 अक्टूबर से साक्षात्कार। झारखंड लोक सेवा आयोग में सहायक लोक अभियोजक नियुक्ति के लिए साक्षात्कार 4 अक्टूबर से 7 अक्टूबर तक आयोजित होगा। प्रत्येक दिन पूर्वाह्न 11 बजे से साक्षात्कार शुरू होगा। बता दें, इसमें मुख्य परीक्षा में उत्तीर्ण अभ्यर्थी शामिल होंगे। साक्षात्कार से पहले 3 से 5 अक्टूबर तक सफल अभ्यर्थियों के प्रमाण पत्रों की जांच आयोग कार्यालय में होगी। आयोग साक्षात्कार तथा प्रमाण पत्रों की जांच में शामिल होने के लिए कॉल लेटर जारी नहीं करेगा।
नमाज कक्ष विवाद, पड़ोसी राज्यों में व्यवस्था का अध्ययन करेगी विशेष कमेटी। झारखंड विधानसभा में नमाज कक्ष के विवाद का हल निकालने की दिशा में प्रयास आरंभ हो गया है। बता दें, विधानसभा अध्यक्ष रविंद्रनाथ महतो के निर्देश पर गठित विशेष कमेटी की पहली बैठक गुरुवार को हुई। इसमें निर्णय किया गया कि पड़ोसी राज्यों के विधानसभा से यह रिपोर्ट मंगाई जाएगी कि वहां नमाज पढ़ने या अन्य धर्मों के लिए कक्ष आदि की क्या व्यवस्था है। विशेष कमेटी के सभापति स्टीफन मरांडी ने बताया कि रिपोर्ट आने के बाद अध्ययन किया जाएगा कि पड़ोसी राज्यों में क्या प्राविधान है। झारखंड के 510 प्लस टू स्कूलों में सृजित होंगे प्राचार्य और उप प्राचार्य के पद। झारखंड के 510 सरकारी प्लस टू स्कूलों में शीघ्र ही प्राचार्य एवं उप प्राचार्य के पदों पर नियुक्ति होगी। नियुक्ति को लेकर पहली बार इन स्कूलों में प्राचार्य तथा उप प्राचार्य के पद सृजित किए जा रहे हैं। बता दें, प्राचार्य के 510 तथा उप प्राचार्य के भी इतने ही पद होंगे। अभी तक इन स्कूलों में प्राचार्य एवं उप प्राचार्य के पद ही सृजित नहीं थे। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग इन प्लस टू स्कूलों में प्राचार्य एवं उप प्राचार्य के पदों के सृजन को लेकर प्रशासी पदवर्ग समिति को प्रस्ताव भेजने की तैयारी कर रहा है। हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापकों के 680 पदों पर होगी नियुक्ति। स्कूली शिक्षा एवं साक्षरता विभाग हाई स्कूलों में प्रधानाध्यापकों के 680 पदों पर दोबारा नियुक्ति प्रक्रिया शुरू करने की भी तैयारी कर रहा है। इसके लिए नियुक्ति नियमावली में आंशिक संशोधन किया जाएगा। बता दें, पूर्व में इन पदों पर नियुक्ति के लिए झारखंड लोक सेवा आयोग द्वारा आवेदन मंगा लेने के बाद नियुक्ति रद्द कर दी गई थी। इसके बाद नियुक्ति प्रक्रिया दोबारा शुरू नहीं हो सकी। बता दें कि हाई स्कूल में इतने ही पद प्रोन्नति से भी भरे जाने हैं। 18 को रांची आएंगे तेजस्वी यादव। राष्ट्रीय जनता दल झारखंड प्रदेश में जान फूंकने के लिए बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव शनिवार को रांची आ रहे हैं। बता दें, वे 18 व 19 सितंबर यानी दो दिवसीय रांची दौरे पर आ रहे हैं। उनके रांची आगमन का मुख्य उद्देश्य झारखंड राजद को बूथ स्तर पर मजबूत करना है। इसके लिए वे राज्य के सभी 24 जिलों के कार्यकर्ताओं के साथ उन्नीस सितंबर की सुबह 11 बजे से दोपहर दो बजे तक रांची के हरमू रोड के डिबडी स्थित कार्निवाला हॉल में कार्यकर्ता सम्मेलन करेंगे। तेजस्वी चला आपके द्वार से झारखंड राजद करेगा 2024 की तैयारी। राजद झारखंड के प्रदेश अध्यक्ष अभय कुमार सिंह ने कहा कि बिहार विधानसभा के नेता प्रतिपक्ष तेजस्वी यादव पहले अपने पिताजी राजद सुप्रीमो लालू प्रसाद यादव से मिलने आते थे। झारखंड में यह पहली बार है जब वे कार्यकर्ताओं से मिलने आ रहे हैं। बता दें, झारखंड राजद में जान फूंकने के लिए वे अब प्रत्येक माह तीसरे सप्ताह में रांची आएंगे और झारखंड राजद को मजबूत करने का टिप्स देंगे तथा कार्यकर्ताओं का मनोबल बढ़ाएंगे। तेजस्वी चला आपके द्वार कार्यक्रम से झारखंड राजद मिशन 2024 पर काम करेगा।
झारखंड में फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के पदों पर भर्ती। झारखंड हाई कोर्ट ने राज्य के फोरेंसिक साइंस लेबोरेटरी के रिक्त पदों को तीन माह में भरने का निर्देश सरकार और जेपीएससी को दिया है। बता दें, चीफ जस्टिस डॉक्टर रवि रंजन और जस्टिस सुजीत नारायण प्रसाद की अदालत ने स्वीकृत पदों को आउटसोर्स से नहीं भरे जाने का भी निर्देश दिया है। सरकार को भी सभी जिलों में चलंत प्रयोगशाला की व्यवस्था करने का भी निर्देश दिया है। गुरुवार को स्वतः संज्ञान लिए मामले की सुनवाई करते हुए कोर्ट ने यह निर्देश दिया। धन्यवाद। यदि आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर बॉल का बेल आइकन दबाइए, साथ साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के व्हाट्सएप, फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम पर शेयर करना ना भूलें। साथ ही साथ आप हमें कमेंट बॉक्स में अपना प्यारा सा फीडबैक अवश्य दें। Thank you.